हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? Myself Varsha Chawla, I am a reiki healer and a tarot card reader. Friends, आज का हमारा टॉपिक है हमारी प्यारी नींद। नींद को आयुर्वेद के मौलिक सिद्धांतों में से एक माना गया है। नींद और हमारा बहुत गहरा रिश्ता है। अगर हम एक अच्छी नींद लेते हैं तो वह हमारे जीवन शक्ति को बनाए रखने में हमारी मदद करती है। आज के समय में अनिद्रा एक बहुत ही प्रमुख समस्या है। इवन बड़ों को ही नहीं, छोटे बच्चे भी इसके शिकार हो रहे हैं, जिससे पैदा होती हैं बहुत सारी बीमारियाँ। क्योंकि नींद न पूरी होने की वजह से हमारी इम्यूनिटी कमजोर हो रही है और हम तेजी से बीमारियों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं। गहरी नींद से हमारा तनाव कम होता है और तनाव ही तनाव ही बहुत सारी बीमारियों को अपनी ओर आकर्षित करता है। तो नींद का मुख्य, नींद लेने का मुख्य आपको बेनिफिट है वो हमारी तंत्रिका तंत्र को शांत करके हमारे टिश्यूज को फिर से डेवलप करने में हेल्प करती है। क्योंकि जब हम सो रहे होते हैं तो हमारे टिश्यूज जो पूरा दिन में डैमेज हुए होते हैं या कमजोर हो जाते हैं, वो फिर से अपने आप को रिपेयर कर लेते हैं। और जब हमारे टिश्यूज पूरी तरह से रिपेयर और हेल्दी होते हैं तो हम दिन में भी पूरी तरह से एक्टिव होते हैं। नींद का मतलब ये नहीं कि आप सोया, एक घंटे में उठ गया फिर सोया, नहीं। बहुत ही क्वालिटी नींद आज के टाइम में दस में से दो या तीन लोगों को ही आती होगी। और क्वालिटी नींद चाहे वो छह घंटे की हो या आठ घंटे की हो, हमारे शरीर के लिए सफिशिएंट सफिशिएंट होती है। वो कहते हैं ना, पूरे दिन में अगर दस मिनट की भी आप पावर नैप लेते हो तो आप में एक सफुर्ती आ जाती है। लेकिन आज के टाइम में पिन ड्रॉप साइलेंस वाली नींद बहुत ही कम लोगों को नसीब होती है। इसका कारण है हमारे आसपास का एटमॉस्फेयर, हमारे फोन, हमारा टीवी, टेक्नोलॉजी, इन सब चीजों ने हमारी नींद को बहुत ज्यादा डिस्टर्ब कर दिया है। आज मैं आपको कुछ ऐसे ही घरेलू नुस्खे बताऊँगी जिससे आप नींद, जो आपको नींद लाने में काफी सहायक होंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं गर्म दूध की। दूध में प्रोटीन ट्रिप्टोफैन होता है जो हमारे शरीर में नींद लाने का एक बहुत ही बड़ा कारक है। तो फ्रेंड्स, आप दूध को कैसे कैसे ले सकते हो? रात को सोने से एक घंटा पहले, बिल्कुल बेड टाइम पे आपने दूध नहीं लेना, सोने से एक घंटा पहले आप दूध के अंदर जायफल डाल के पी सकते हैं। एक गिलास गर्म दूध में वन फोर्थ जायफल का पाउडर, उससे आपको बहुत अच्छी नींद आएगी। नहीं तो आप एक गिलास हल्दी वाला गर्म दूध पी सकते हैं या आप एक गिलास दूध में शहद डाल के पी सकते हैं। जिन लोगों को यूरिक एसिड की प्रॉब्लम होती है और वो रात को दूध नहीं पीना चाहते तो वो गर्म पानी के साथ ये उपाय कर सकते हैं। इसके अलावा सोने से दो घंटे पहले आप गुनगुने पानी के साथ नहा लें।
नहाने के पानी में आप लेमन ऑयल, आपका लेवेंडर ऑयल, एसेंशियल ऑयल्स की कुछ बूंदें डाल देंगे। अगर वो घर में नहीं है तो आप आधा नींबू काट कर और थोड़ा सा नमक डाल के भी नहा सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपका तंत्रिका तंत्र शांत होगा, आपके विचार आपसे थोड़ी दूर होंगे और आपकी सोने में हेल्प होएगी। इसके अलावा <clears throat> अगला उपाय, अगली रेमेडी है फ्रेंड्स, मसाज। मसाज से भी हमारे तंत्रिका तंत्र को बहुत शांति मिलती है और सोने में मदद मिलती है। आप भृंगराज तेल से सिर और पैर पर अच्छे से मालिश करें और उसके बाद सो जाएँ। और सोने से पहले कम से कम आधा पौना घंटा पहले आप अपना फोन, टीवी, लैपटॉप सबको बंद कर दें और आप अपनी बॉडी को कमांड दें कि आपको एक गहरी नींद में सोना है, तभी आपकी बॉडी आपकी सोने में हेल्प करेगी। अगर आप फोन पे कोई ऐसी चीज देख रहे हैं जिसने तंत्रिका तंत्र को एकदम से उत्तेजित कर दिया, हमारे स्नायु तंत्र को एकदम से उत्तेजित कर दिया, हमारा बीपी हाई कर दिया, फिर तो आपकी नींद उड़ ही जाएगी। तो कोशिश करें सोने से कम से कम आधा घंटा पहले आप अपने फोन और टीवी से दूर हो जाएँ, तभी आप एक गहरी नींद ले सकते हैं। इसके अलावा आप 10 मिनट मेडिटेशन करें डेली। इससे क्या होगा, आपको अपना पाथ क्लियर होगा कि सुबह उठ के आपको क्या-क्या चीजें करनी है और आप अपनी बॉडी को कमांड दे के सो सकते हैं मेडिटेशन करने के बाद। सच में फ्रेंड्स, अगर आप रात को मेडिटेशन करके करते करते भी सो जाते हैं ना, तो आपकी बॉडी बहुत रिलैक्स हो जाती है और आपका इम्यूनिटी सिस्टम इम्प्रूव हो जाता है। इसके साथ साथ एक और उपाय मैं आपको बताती हूँ, एक और रेमेडी है। आपको क्या करना है, दो चम्मच मेथी का रस प्लस एक चम्मच शहद, इसका आप डेली सेवन करें। मेथी चिंता, अनिद्रा और चक्कर आने की समस्या को काफी हद तक 99% तक दूर कर देती है। दो चम्मच मेथी का रस प्लस एक चम्मच शहद, इसका आप डेली रात को चाहे तो सोने से पहले या दिन में किसी भी टाइम आप सेवन कर सकते हैं। और आप क्या कर सकते हैं, कुछ लोग ग्रीन टी पीते हैं, उससे हमारी नींद में फायदा होता है, लेकिन अगर आप कैमोमाइल टी पियेंगे तो वो नींद का कारक होती है। कैमोमाइल टी मतलब उसमें एक अलग तरह का फ्लेवर होता है जो हमारे तंत्रिका तंत्र को शांत करके हमारी सोने में मदद करता है। ठीक है फ्रेंड्स, होप सो आपको ये रेमेडीज पसंद आए। आप अपनी बॉडी के हिसाब से, अपने टेस्ट के हिसाब से जो भी रेमेडी आपको अच्छी लगती है आप उसको अपनाएँ और एक अच्छी नींद लें। अगर आप अच्छी नींद लेंगे तभी आप जिंदगी में आगे बढ़ पाएँगे। बचपन में देखा है ना, बच्चे कैसे बेसुध होकर सोते हैं, कितनी प्यारी नींद होती है उनकी, और फिर उसके बाद वो खूब खेलते हैं। इसी तरह हम लोगों को भी अपना अच्छा फ्यूचर बनाने के लिए एक अच्छी नींद लेने की बहुत ज्यादा जरूरत है। नींद आएगी तो सपने आएँगे, सपने आएँगे तो हम उन सपनों को तभी तो पूरा करेंगे।
ओके, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please subscribe my YouTube channel and like and share my videos. Bye bye, take care.